हालो फ्रेंज नमेश्कार तमाई दियान में स्वागते आप सभी का आज हम बात करें वाले हैं different between sympathy and empathy ये दोनों words हैं same लगते हैं बोलने में sympathy and empathy बट इनके जो meaning है वो थोड़े थोड़े different है आप इसको किस तरीके से बोलेंगे अपने daily routine में वो जो different है वो आज मैं आपको बतावाँगे sympathy sympathy का मतलब है कि अगर कोई सामने वाला बंदा आपको अपनी problem share रहा है अपनी बाते आपको बता रहा है तो आप उसकी हां में हां मिला कर उस इंसान को सहानुबूती देते हैं उस इनसान को सहानुबूती से support करते हैं वो होती है sympathy but empathy का मतलब होता है empathy ये होती है कि आपने किसी का दुक देखा दर्द देखा उस सामने वाले इंसान को आपने कुछ भी नहीं बताया है बट फिर भी आप उसके लिए feel कर रहे हो इसको बोलते हैं ये भी साहनूबुती ही होती है बट इसको बोलते है empathy दोनों वर्ट्स का मतलब सहानु U B goin ही होती है वाण यह जो सामने वाला बन्दा को आकर बोलता है उसके बाद में आप उसको देते हो उसको बोलते हैं ऑर जब आपकी सहिके बगार बताए उसको मदद करते हो इसे हम बोलते है empathy, so guys मुझे लगता है यह आपको समझ आया होगा empathy and sympathy का different, thank for watching